सब्सक्राइब करिए JobIndex को ताकि आपको गवर्नमेंट जॉब्स के रिगार्डिंग रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Indian Army में क्या-क्या facilities मिलती है अगर आप Indian Army को एज ऑफिसर ज्वाइन कर रहे हो या आप सोल्जर की तरह भर्ती हो रहे हो Indian Army में, तो आपको क्या-क्या facilities मिलेंगी। मोटा-मोटा एक रफ आइडिया मैं दूंगा। अगर आप ये चैनल पे पहली बार आए हो और आपको डिफेंस रिलेटेड या गवर्नमेंट जॉब्स रिलेटेड इन्फॉर्मेशंस अच्छी लग रही हैं या अच्छी और चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको और अच्छे अपडेट्स मिलते रहें, ताकि जो भी मैं वीडियो डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको ही आए। तो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करिए। Indian Army में जब आप ज्वाइन करते हैं तो आप एक सरकारी नौकरी पा लेते हैं और ऐसी सरकारी नौकरी जिसका रुतबा और जिसकी पहचान बहुत ही अच्छी है, बहुत ही प्राउड फीलिंग है फैमिली मेम्बर्स के लिए, खुद के लिए और जो भी आपके फ्रेंड्स हैं। तो Indian Army आपको इस रुतबे और रिकग्निशन के साथ एक बहुत अच्छी चीज़ भी देती है, वो है सुख सुविधाएं, जो कहते हैं पेमेंट एंड पर्क्स। तो इन पर्क्स में क्या-क्या अच्छे-अच्छे facilities हैं ये मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो जिस दिन से आप भर्ती हो जाते हैं उस दिन से जब आप पूरा सिलेक्शन करके ज्वाइनिंग कर लेते हैं, ट्रेनिंग टाइम में आपका कंफर्मेशन हो जाता है सर्विस में, एक साल की ट्रेनिंग कर लेते हैं आप, एक डेढ़ साल की, उसके बाद से आप सर्विस में परमानेंट हो गए मान लो, तो पहले दिन से तो आप पे कोई भी आपका एक्सीडेंट हो गया या कहीं आपको चोट लग गई, कोई मेडिकल कंडीशन हो गई, सारा चीज़ का इलाज आर्मी देगी आपका, प्लस आपके फैमिली मेम्बर्स का, जिन जो आप पर डिपेंडेंट हैं। डिपेंडेंट मतलब जिनकी कोई अर्निंग नहीं है, जो खुद एक सरकारी नौकरी नहीं कर रहे हों, तो आपको पहले दिन से खुद के लिए सेल्फ मेडिकल facilities मिल जाती हैं। फिर साथ-साथ आपके फैमिली मेम्बर्स, पापा मम्मी, आपकी फ्यूचर वाइफ, इनके लिए आप फ्री का मेडिकल कवर पूरे लाइफ टाइम उठा सकते हो। बच्चे आगे चल के आपके, जब तक बच्चे बड़े नहीं हो जाते, 25 साल तक आप उनका पूरा कवर उठा सकते हो। ये हो गई सबसे पहली और सबसे बड़ी facilities जो आपको रेयरली कहीं मिलती है। फिर दूसरी चीज़ हो जाती है पेड लीव्स। ये बाहर प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस भी देती हैं पेड लीव्स, बट यहाँ पर ये है कि आपको 60 दिन की पेड लीव साल में मिल रही है, प्लस 30 डेज़ की कैजुअल लीव्स मिल रही हैं। तो आप अगर अपना कोई प्लानिंग कर रहे हो, कहीं घूमने जाना है, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना है, छुट्टी आनी है, ड्यूटी से घर आना है, तो साल में 2 से 3 बार तो यही प्लान कर सकते हो। उसके अलावा कभी कोई इमरजेंसी हो गई, कोई सडन रिक्वायरमेंट आ गई, आपको जाना ज़रूरी पड़ गया, उसके लिए आपके पास 30 डेज़ का इमरजेंसी कोटा भी है लीव का।
तो 90 डेज़ की आपके पास टोटल साल में लीव हो गई है। इस लीव में से आपको जिस भी यूनिट में जाओगे करीबन 50-60 दिन की छुट्टियाँ मिलेंगी ही मिलेंगी साल में। तो पेड लीव्स, इस ड्यूरेशन आपका पूरा सैलरी आएगा जो आपके अकाउंट में आना चाहिए। तीसरा हो गया लीव ट्रैवल कंसेशन। आप जब ट्रैवल कर रहे हैं साल में एक बार तो आपको फुल एलटीसी मिलता है। यानी अगर आप बाय ट्रेन ट्रैवल कर रहे हैं, बाय एयर ट्रैवल कर रहे हैं, अगर आप एयर के लिए ऑथराइज्ड हैं, अगर आप जूनियर रैंक्स में भर्ती हुए हैं, सिपाही से हवलदार बने हैं, तो आपको एयर ट्रैवल अलाउड नहीं होगा स्टार्टिंग के दिन में। बट जैसे जैसे आप सर्विस में आगे बढ़ोगे आपको एयर ट्रैवल भी अलाउड होगा। तो एयर ट्रैवल का आपको पूरा जाने आने का अपने घर तक का टिकट मिलता है हर साल, सेल्फ एलटीसी जिसको कहते हैं। और साथ ही साथ फैमिली एलटीसी, ब्लॉक एलटीसी, अगर साल में आपको दो साल में एक बार या आप चार साल में एक बार कहीं एनीवेयर इन इंडिया घूमना चाह रहे हो तो ऐसा एलटीसी की facilities आपको दी दी जाती है जाने और आने की। एनीवेयर इन इंडिया का भी एलटीसी आपको मिलता है। और ये नॉर्म्स चेंज होते रहते हैं, अभी चार साल में एक बार है, हो सकता है जब आप ये वीडियो देखो तब तीन साल में एक बार हो जाए। तो ऐसी facilities आपको मिलती है कि साल में एक बार आपका आना जाना घर तक बिल्कुल मुफ्त है। राशन एंड क्लोथिंग, आप सर्विस में जब ज्वाइन कर लोगे उसके बाद से आपका राशन बिल्कुल फ्री है। हर दिन का डिफाइंड आपको दूध मिलेगा, हर दिन का डिफाइंड आपको एग मिलेगा, नॉनवेज मिलेगा, फ्रूट मिलेगा, चावल दाल मिलेगा। ये सारी चीज़ आपको हर दिन का आपका एंटाइटलमेंट है, मतलब ये आपको मिलेगा ही मिलेगा। आप इतना मिनिमम राशन आपके रैंक, आपके प्रमोशन पे डिपेंड करता है। अगर आप ऑफिसर में भर्ती हुए तो आपको और ज़्यादा अच्छा मिलेगा, अगर आप जूनियर रैंक्स में भर्ती हुए हो, अदर रैंक्स में हो, तो आपको थोड़ा सा आपका एंटाइटलमेंट कम होगा, लेकिन मिलेगा ही मिलेगा। तो आपको राशन फ्री मिलेगा। किसी केस अगर आपको राशन नहीं मिल पाता तो राशन के बदले पैसा मिलेगा, आपको मंथली पैसा मिलेगा। जब आप छुट्टी में चले गए हो, आप उस समय का राशन नहीं ले रहे हो छुट्टी के टाइम पे, तो आपको उसका भी पैसा मिलेगा। तो सोच रहे हो छुट्टी के टाइम आपको पेड लीव्स तो मिल ही रही है, साथ ही साथ छुट्टी के टाइम पे राशन का भी पैसा मिल रहा है। फिर क्लोथिंग, आपको अपनी सर्विस की रिक्वायरमेंट के लिए जो भी कपड़े पहनने हैं, यूनिफॉर्म्स पहननी है, वो बनी बनाई मिलेंगी।
आपको उसमें कोई खर्चा नहीं करना है। शूज़ से लेकर पूरा आपका टोपी, हेडगियर सब आपको मिलेगा। यूनिफॉर्म पूरी मिलेंगी जिस टाइप की यूनिफॉर्म है। अगर नहीं मिल पा रही, फॉर एग्जांपल अगर आप ऑफिसर कार्डर में हो तो आपको उसके बन, उन यूनिफॉर्म्स को बनाने के लायक साल में पैसा मिलेगा, तो आपका क्लोथिंग का खर्चा भी बच गया। फिर आता है अकोमोडेशन। आप जहाँ पर पोस्टेड हो, अगर वह फील्ड यूनिट है जहाँ आप अपनी फैमिली को नहीं रख सकते हो, तो फील्ड का तो अलाउंस तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही अगर आप वहाँ पर अपनी फैमिली को नहीं रख सकते हो तो आपको अपनी फैमिली के लिए अकोमोडेशन कहीं और मिलेगा जहाँ आपकी फैमिली रखना चाह रहे हो आप, जिस जगह पे, या तो आ, अगर आपकी फैमिली गांव या कहीं अलग दूर रहना चाहती है तो आपको हाउस रेंट अलाउंस मिलेगा उस एरिया का जहाँ आपकी फैमिली रहती है। तो आपको एच आर ए मिल गया, या आपको एच आर ए अगर नहीं मिल रहा है, हाउस रेंट का अगर आपको अकोमोडेशन नहीं मिल पा रहा तो एच आर ए मिलेगा। लेकिन अगर आपको अकोमोडेशन मिल गया, घर मिल गया, तो घर में भी अच्छी आर्मी की जितनी कॉलोनीज़ हैं जहाँ जहाँ लोग रहते हैं वो बहुत ही अच्छी वेलफेयर कॉलोनीज़ हैं। आपको अंदर पार्क मिलेगा, ए टी एम मिलेगा, शॉप्स मिलेंगी, घूमने के लिए जगह मिलेगी, नियर बाय कहीं स्कूल मिलेंगे। अच्छी जगहों पे आर्मी ने हर जगह ऑल ओवर इंडिया अपना बेस, अपना सेटअप बना रखा है। तो अकोमोडेशन आपको अच्छे जगहों पे मिलेगा जहाँ पर भी मिलेगा, और वो भी अच्छे जगह पे फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा आपके सीनियरिटी और रैंक के बेसिस पे। अकोमोडेशन के बाद नेक्स्ट चीज़ आती है हाउसिंग स्कीम्स आफ्टर रिटायरमेंट। अब आप सर्विस करने के बाद अगर खुद का घर लेने का सोच रहे हो तो आर्मी की, डिफेंस की ही बहुत सारी हाउसिंग स्कीम्स चलती हैं जिसमें डिस्काउंटेड रेट पे, सस्ते रेट पे आप घर खरीद सकते हो, लोन लेके या धीरे-धीरे उसको चुका कर। तो ये facilities भी आपको पोस्ट रिटायरमेंट देती है वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशंस। आप कहीं घर फ्लैट लेना चाह रहे हो, कहीं घर लेना चाह रहे हो, क्योंकि सर्विस के बाद आप कहीं सेटल होना चाह रहे हो, तो आप बहुत सारी हाउसिंग स्कीम्स निकलती हैं, आप उधर से भी अप्लाई कर सकते हैं घर के लिए और आपको उसमें प्रायोरिटी और डिस्काउंट मिलेगा। फिर इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है आपका अलाउंसेस। आर्मी में आप जिस एरिया में हैं, जिस रिस्क जोन में हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको अलाउंसेस मिलते हैं। उसके अलावा आपका डेली आने जाने का ट्रांसपोर्ट अलाउंस, घर से ड्यूटी आने का आपको मिलिट्री सर्विस पे मिलता है, क्योंकि आप फ़ौज में ट्वेंटी फोर सेवन कभी भी आपको बुलाया जा सकता है। आपकी ड्यूटी फिक्स नहीं है कि मंडे टू फ्राइडे की ही ड्यूटी है, ऐसा नहीं होता। आपको सैटरडे संडे को भी काम आ सकता है, रात को भी काम, कभी भी काम आ सकता है ड्यूरिंग ड्यूटी टाइम। तो आपको मिलिट्री सर्विस पे उसका अलग मिलता है। Fifty two hundred rupees military service pay है आज के डेट में, अगर आप सोल्जर में भर्ती होते हो। अगर आप ऑफिसर में हो तो यही पंद्रह हज़ार हो जाता है।
तो मिलिट्री सर्विस पे आपको मिलेगा। फिर इंश्योरेंस, आपका इंश्योरेंस सरकार आर्मी के थ्रू पचास लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कराती है अगर आप सोल्जर्स या अदर रैंक्स में हो, जे अगर आप ऑफिसर में हो तो वही एक करोड़ तक का हो जाता है। तो आपको इंश्योरेंस, डेथ इंश्योरेंस का कवरेज देगी सरकार और उसके बाद अलग फ़ायदे आपके, किसी काम को कैजुअलिटी हो गया, कभी कोई नुकसान हो गया आपको, तो उसके अलग फ़ायदे हैं, उसके अलग आपको बेनिफिट या मुआवजे मिलेंगे, फ़ायदे तो नहीं मुआवजे मिलेंगे। तो सरकार आपका पूरा ख्याल रखती है। इसके बाद आ जाता है पेंशन प्रोविडेंट फंड। आप रिटायर जिस दिन होंगे, आपको अगर आप सोल्जर हो तो पंद्रह साल की सर्विस करनी है, अगर आप ऑफिसर हो तो आपको बीस साल की सर्विस करनी है मिनिमम। इससे ज़्यादा करना चाह रहे हो बहुत अच्छी बात है, कंटिन्यू करो सर्विस में, ग्रो करो, आगे आप आगे बढ़ते रहो। बट जब आप इतने साल की सर्विस कर लोगे तो उसके बाद आप पेंशन लेने के लायक हकदार हो जाओगे और पेंशन आपको मिलेगी जब आप रिटायरमेंट के बाद घर बैठोगे। हर महीने आपके अकाउंट में मिनिमम अट्ठाईस हज़ार, अगर मैं जूनियर रैंक से शुरू करूँ, से ऊपर ही आएगा हर महीने रिटायरमेंट के बाद। तो आपको पेंशन के साथ पेंशन में लगने वाला डियरनेस अलाउंस भी मिलता है। तो ये पेंशन कैसे कैलकुलेट करते हैं आर्मी में, ये मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, आप देखना चाह रहे हो देख लीजिए। साथ ही साथ प्रोविडेंट फंड का पैसा अलग मिलेगा। प्रोविडेंट फंड का क्या, उसके बाद कितने आपके अलग अलग ग्रेचुटी का पैसा, आपका इंश्योरेंस का पैसा, आपका आ, आ, कहीं आपने कंट्रीब्यूशन का पैसा दिया है तो कंट्रीब्यूटरी स्कीम का पैसा होता है, एट आर्मी वेलफेयर फंड्स के, वो सारे पैसे आपको मिलेंगे प्रोविडेंट फंड पीएफ के पैसे। फिर इसके बाद एक और बहुत बड़ा फ़ायदा होता है जो हम इग्नोर कर देते हैं, चिल्ड्रन एजुकेशन फ़ी अलाउंस। हर महीने सरकार बाईस सौ पचास रुपये दे रही है सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू आर्मी यानी डिफेंस में काम करने वाले लोगों के फैमिलीज़ को। अगर उनके दो बच्चे हैं, दो बच्चे से ज़्यादा हैं तो नहीं मिलेगा, दो बच्चे तक हैं तो आपको ट्वेंटी टू फिफ्टी का पर मंथ, जब तक आपका बच्चा बीस साल का ना हो जाए या बारहवीं क्लास पा, पास ना कर ले, तब तक आपको ट्वेंटी टू फिफ्टी मिलेगा। ये अगर देखा जाए तो सत्ताईस हज़ार रुपये महीना होता है, यानी बच्चों की आपकी पढ़ाई फ्री में हो जाएगी, आपको बच्चों की पढ़ाई पे कुछ खर्चा नहीं करना होगा। ट्रैवलिंग facilities बाय रोड, कभी ऐसी रिक्वायरमेंट आ जाती है कि आपको रोड से ट्रैवल करना है, कोई आपको अलग टास्क दिया गया है कंपनी के द्वारा, एक जगह से दूसरे जगह जाना है, तो सारी चीज़ गाड़ी लेकर उसमें लगने वाला पेट्रोल, हर एक चीज़ आपको सरकार देती है। रास्ते में जाने के लिए खाना कितना है, सब चीज़ का केटर करके आपकी ऑर्गेनाइजेशन आपको देगी। कहीं आप खुद से खर्च करके कुछ नहीं करोगे, अगर कभी खर्च भी करोगे तो वो पैसा मिलेगा। तो ये facilities ड्यूरिंग वर्किंग टाइम में, मतलब जब आप काम कर रहे हो तब दिन में कहीं आपका, मतलब आपको काम जो करना है वो ट्वेंटी फोर सेवन कभी भी हो सकता है, बट आपको इसमें कोई खर्चा नहीं करना है। तो ये सारी facilities बहुत बड़ी facilities होती हैं जो आर्मी आपको दे रही हैं। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें।